Hello traders and welcome back to the video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चार इंटरेस्ट Stocks के बारे में जो आप कल यानी मंडे के सेशन में ट्रेड कर सकते हो और इन सभी के पीछे का लॉजिक और एनालिसिस पूरा हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो ट्रेडर्स, मैं आपको चार Intraday Stocks प्रोवाइड करूंगा और इन सभी के पीछे का क्या एनालिसिस है, क्या लॉजिक है, ये हम डिटेल में देखने वाले हैं। और किस stock में आप किस पॉइंट पे एंट्री ले सकते हो, क्या टारगेट रहेगा, क्या स्टॉप लॉस रखना है, ये सब हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो आइए ट्रेडर शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट जो हमारा Intraday Stocks रहने वाला है जिसको आप मंडे के सेशन में ट्रेड कर सकते हो, that is Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra में क्या एनालिसिस है हमारा, आइए हम समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले हम बात करेंगे Nifty50 के बारे में। अभी Nifty50 एंड मार्केट में क्या कौन सा माहौल चल रहा है। तो यहाँ पे गाइज माहौल अभी हमारा जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो हम यहाँ से मान सकते हैं कि अभी मार्केट के अंदर आ, हमें बुलिश रहना चाहिए आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में। बट अभी थोड़े से जो जो अप साइड में रेजिस्टेंस पॉइंट है, जैसा कि मैं बताऊं यहाँ पे 16,500 का एक जो लेवल है, 500 और 400 के बीच में सोलह हज़ार चार सौ एंड सोलह हज़ार पाँच सौ का जो लेवल्स है एक रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाले हैं मार्केट के अंदर। तो आप उन की पॉइंट्स पे ध्यान दे सकते हो, ठीक है। सोलह हज़ार चार सौ एंड पाँच सौ का जो लेवल्स रहेंगे ये एक हमारे Nifty50 के अंदर मार्केट के अंदर एक रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाले हैं, ठीक है। तो ये वाला बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेंगे। अगर इनको इन लेवल्स को ब्रेक करता है Nifty50 तो डेफिनेटली हम एक हमें यहाँ पे ट्रेंड चेंज होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है, अप साइड में। ओके, तो बात करते हैं हम महिंद्रा एंड महिंद्रा की। stock हमारा जो फर्स्ट stock रहने वाला है महिंद्रा एंड महिंद्रा, हमारा क्या एनालिसिस है इसके अंदर। तो यहाँ से आप कंटिन्यूसली देख सकते हो, एक रेजिस्टेंस पॉइंट मैंने क्रिएट कर रखा है यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन की मदद से, ठीक है। ट्रेंड लाइन के हेल्प से मैंने एक यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पॉइंट क्रिएट क्रिएट करके रखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। कंटिन्यूसली यहाँ पे एक रिस्पेक्ट कर रहा हुआ है इसको। <clears throat> यहाँ पे आप इस इस पॉइंट को देख सकते हो। आप यहाँ से फर्स्ट फर्स्ट टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस लिया इसने, सेकंड टाइम यहाँ पे, ठीक है, third time and fourth time. तो यहाँ पे आप मल्टीपल टाइम यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस को टेस्ट कर लिया है। और यहाँ पे जो इसना इसका जो क्लोजिंग पॉइंट है आज का, ठीक है, जो फ्राइडे के सेशन में इसने क्लोजिंग करा हुआ है अपने रेजिस्टेंस पॉइंट के आसपास करा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से अगर इस पॉइंट को ब्रेक करता है, ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट है अगर इसको ब्रेक करते हो तो आप बाय कर सकते हो उसको। 914 के लेवल पे आप उसको बाय बाय कर सकते हो। एंड जो हमारे टारगेट रहेंगे 918 एंड 921 रहेंगे, ठीक है। <clears throat> 914 पे आप इसको बाय कर सकते हो। टारगेट हमारे रहेंगे, फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा 918 एंड सेकंड टारगेट हमारा रहेगा 9281 का, ठीक है। <clears throat> सॉरी गाइस, थोड़ा गला ख़राब है। एंड जो एस एल हमारा रहेगा 908 का रहेगा, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट Intraday stock जो आप मंडे के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। तो सेकंड इंटरेस्ट stock की बात करूँगा इस that is H D F C. तो एच डी एफ सी के लिए हमें जाना पड़ेगा one sorry guys one hour time frame पे हमें समझने की कोशिश करेंगे इसमें, क्योंकि सिमिलर से यहाँ पे पैटर्न्स बनाए हुए हैं ऑलमोस्ट। आप किसी भी चार्ट को देख लो, सिमिलर से आपको यहाँ पे जो रेजिस्टेंस मिलेंगे सिमिलर यहाँ पे क्रिएट करके रखा हुआ है एक पैटर्न उसको, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही पैटर्न है, आप देख सकते हो। मल्टीपल टाइम यहाँ पे टेस्ट टेस्ट कर लिए हुए है अपने रेजिस्टेंस पॉइंट को। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन की हेल्प से मैंने यहाँ पे भी एक जो रेजिस्टेंस पॉइंट है इसको क्रिएट कर करके रखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लिया हुआ है इसने और यहाँ से एक बहुत हैवी फॉल देखने को मिला है हमें, ठीक है। आप फिर उसके बाद यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ, एक रेंज में घूमा एच डी एफ सी का पूरा stock, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ से एक बुलिश बहुत अच्छा एक बुलिश मूवमेंट देखने को मिला था, बट यहाँ से कंटिन्यूसली एक रेजिस्टेंस पॉइंट देखने को मिला हमें, ठीक है। तो यहाँ पे जो आज का फ्राइडे का क्लोजिंग था इसका, इसने अपने रेजिस्टेंस पॉइंट पे दिया हुआ है। तो यहाँ से अगर मंडे के सेशन में इसको ब्रेक करता है, ठीक है, तो आप इसको बाय कर सकते हो वन थ्री थ्री ज़ीरो पे आप इसको बाय कर सकते हो। एंड टारगेट हमारे रहेंगे one three three six and second target हमारा रहेगा वन थ्री थ्री एट का, और जो इसमें एस एल लगाएंगे हम वन थ्री टू टू का लगाएंगे, ठीक है गाइज। तो ये था हमारा सेकंड इंटरेस्ट stock जो आप मंडे के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। एंड थर्ड इंटरेस्ट stock की बात करूँगा इस यहाँ पे थर्ड जो हमारा इंटरेस्ट stock रहने वाला है that is यहाँ पे एस बी आई कार्ड्स. तो एस बी आई कार्ड्स में हमें बहुत अच्छा एक रिकवरी देखने को मिल सकती है मंडे के सेशन में। तो सेम यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है इसने भी। तो मंडे के सेशन में अगर इस रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक करता है, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे भी रिटेस्ट कर, कर लिया गया है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे देख सकते हो आप, सेकंड टाइम, थर्ड टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्लोजिंग दिया हुआ है अपना रेजिस्टेंस पॉइंट के पे दिया हुआ है, ठीक है। रेजिस्टेंस पॉइंट के यहाँ पे रेजिस्टेंस पॉइंट के सॉरी गाइस रेजिस्टेंस पॉइंट पे ही दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर यहाँ से मंडे सेशन में इस रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक करते हैं तो आप इसको बाय कर सकते हो 750 के लेवल पे। एंड टारगेट हमारा रहेगा seven five five and second target हमारा रहेगा सेवन फाइव एट का, ठीक है। जो हम इसमें एस एल लगाएंगे सेवन फोर फोर का लगाएंगे, ठीक है, सेवन डबल फोर का लगाएंगे। ओके गाइज, तो ये था हमारा थर्ड इंटरेस्ट stock जो आप मंडे के सेशन में ट्रेड कर, कर सकते हो और बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो। गाइज यहाँ पे मैं बाइंग के लिए इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि हमारा जो Nifty50 है एंड मार्केट है यहाँ से रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, तो हो सकता है मंडे के सेशन में हमें एक बुल रन देखने को मिले मार्केट के अंदर फिर से अगेन, जैसा कि फ्राइडे के सेशन में हमने देखा कि बहुत अच्छी एक रिकवरी हमें देखने को मिली।
तो हो सकता है कि मंडे के सेशन में भी हम ऐसी ही रिकवरी फेस करें, देखने को मिल सकती है हमें, ठीक है। तो इसलिए मैं बाइंग प्रेफर कर रहा हूँ आज के सेशन मतलब मंडे के सेशन के लिए, ठीक है। तो वेदांता रहेगा हमारा नेक्स्ट, जो हमारा लास्ट इंटर stock रहने वाला है, वेदांता रहने वाला है। यहाँ पे भी एक सिमिलर सा पैटर्न बना हुआ है, सेम पैटर्न्स बने बने हुए हैं इन सभी Stocks के अंदर। तो आप इसको अच्छे से मतलब अपने ट्रेडिंग व्यू पे भी आप इन जो पैटर्न्स बने हुए हैं इनको आप क्रिएट कर सकते हो और बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो, ठीक है गाइस। अब मतलब इनसे आपको बहुत अच्छे एक नॉलेज भी मिलेगी। एंड चलो गाइस मैं यहाँ पे समझा देता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे यहाँ पे भी इसने तीन से चार बार यहाँ पे टेस्ट कर रखा है इस रेजिस्टेंस पॉइंट को। फर्स्ट टाइम यहाँ पे करा हुआ है, second time, third time and fourth time. तो यहाँ पे क्लोजिंग जो दिया हुआ है इसने रेजिस्टेंस पॉइंट के आसपास ही दिया हुआ है, देख लो आप गाइस यहाँ पे। तो क्लोजिंग था हमारा थ्री वन थ्री का, ठीक है। तो बाय करना है हमें थ्री टू ज़ीरो पे, तीन सौ बीस पे हमें बाय करना है। टारगेट हमारे रहेंगे तीन सौ तेईस, तेईस एंड पच्चीस रहेंगे, ठीक है। जो हमारा एस एल रहेगा इसमें गाइस दो सौ सॉरी गाइस तीन सौ सोलह का रहेगा, ठीक है। तो ये था हमारा लास्ट इंटर stock जो आप मंडे सेशन में ट्रेड कर सकते हो और बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो एक, ठीक है। गाइस यहाँ से ट्रेंड चेंज हो रहा है मार्केट का, तो हमें बुलिश रहना चाहिए। एंड अभी आने वाले सेशन में अभी जैसे ही हमारा मार्केट स्टेबल हो जाता है वैसे ही हम यहाँ पे स्विंग ट्रेड्स भी लेके आएंगे। बहुत बहुत अच्छे Stocks में हमने स्विंग ट्रेड निकाल के रखे हुए हैं। तो जैसे ही हमारा मार्केट हमें अगर लगता है यहाँ पे कि हाँ मतलब अभी स्टेबल हो चुका है, ठीक है, तो वैसे ही हम यहाँ पे लेके आएंगे स्विंग ट्रेड्स वगैरह। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को भी यहाँ पे आप नोटिफिकेशन पे रखो, ठीक है। जैसे हम वीडियो डालेंगे आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, till then take care, bye bye. यहाँ पे आपको रेगुलर यहाँ पे अभी चैनल के ऊपर आपको वीडियोस मिल, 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 मिला करेंगे स्विंग ट्रेड एंड इंटरडे के, क्योंकि अभी थोड़ा सा बिजी चल रहा था एंड uh, थोड़ा काम चल रहा है घर पे इसलिए। एंड ट्रेडिंग तो गाइज चल, चलता ही रहता है अपना, क्योंकि लाइव अपडेट भी मैं करता रहता हूँ Banknifty के इंस्टा सॉरी गाइज यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे। तो जिसको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है हमारा वो कर सकता है जाके, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा क्वालिटी कंटेंट यहाँ वहाँ पे भी मिल सकता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, till then take care, bye bye.